एक बार फिर आप सभी दर्शकों का SATYAM NEWS WEB TV में स्वागत है। सुप्रभात, आदाब, नमस्कार। उत्तर प्रदेश के BHADOHI जिले की खबरों को लेकर आपके साथ मैं हूं नसीर कुरैशी। आइए नजर डालते हैं आज बुधवार तारीख 14 अक्टूबर की अहम व बड़ी फटाफट खबरों पर। हर खाकी दागदार नहीं होती, कुछ मानवी भी इस खाकी में मौजूद हैं। ऐसा ही एक नजारा मंगलवार को ज्ञानपुर कोतवाली के समीप देखने को मिला, जहां एक राहगीर वृद्ध चलते चलते अचानक जमीन पर गिर पड़ा। हालांकि वृद्ध के जमीन पर गिरने का नजारा कईयों ने देखा, परंतु हर कोई मुंह फेर कर चलता बना। लेकिन वहां कोतवाली के समीप खाकी की मानवता जाग गई और वहां पहुंचे कई पुलिसकर्मियों ने जमीन पर गिरे वृद्ध को उठाया और दीवार का सहारा लगाकर बैठा दिया, मुंह पर पानी का छींटा मारा और अस्पताल पहुंचाया। बीमार वृद्ध के लिए खाकी मददगार साबित हुई। ऐसे ही कुछ गिने चुने पुलिस के जवानों की वजह से कभी-कभी पुलिस का इस तरह का मानवीय चेहरा सामने आने से लोगों का सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है। तालाब अतिक्रमण के नाम पर बेघर किए गए सुरियावा बिहियापुर का कई परिवार आज भी फुटपाथ पर किराए के मकान में रहने को मजबूर है। मंगलवार की रात अतिक्रमण के नाम पर हटाए गए शिवलखन जायसवाल के ऊपर उस वक्त पहाड़ टूट पड़ा जब पुलिस की गाड़ी उसके दुकान में घुस गई। बताया जाता है कि रात्रि लगभग दो बजे के बाद सुरियावा थाने की पुलिस अपने वाहन से कहीं जा रही थी, तभी वाहन शिवलखन जायसवाल के मकान में जा घुसी। संयोग अच्छा था कि पुलिस का वाहन सामने रखे बालू में जाकर फंस गया, अन्यथा कई जिंदगियां काल के गाल में समा जाती। इस हादसे में दुकानदार का काफी नुकसान हुआ है। हादसे में बाल-बाल लोग बच गए। पुलिस का वाहन घुसते ही रात में अफरा तफरी व शोर शुरू हो गया। आपको बता दें कि यह वही परिवार है जिसे वर्ष 2018 में समीप के एक भूमि से यह कहते हुए हटा दिया गया था कि यह सभी तालाब की भूमि पर अतिक्रमण किए हुए हैं। बताया तो यहां तक जाता है कि जिला प्रशासन ने इन्हें बसाने की बात कही थी, लेकिन आज भी कई परिवार फुटपाथ सहित किराए के मकानों में रहने को मजबूर है।
अक्टूबर माह में त्योहारों के सीजन का आगाज हो गया है, जिसमें नवरात्रि, दुर्गा पूजा, दशहरा जैसे बड़े पर्व शामिल हैं। उसके बाद दीपावली नज़दीक है। ऐसे में लोग खरीदारी के लिए बाजारों की तरफ रुख करते हैं। अब आपको बता दें कि भदोही जिले के कुछ बाजार ऐसे हैं जिसमें काफ़ी भीड़ भाड़ होती है। कई कई मार्केट काफ़ी तंग गलियों में हैं। ऐसे में इस संक्रमण काल के दौरान में खरीदारी के दौरान काफ़ी सावधान रहें। खरीदारी करते समय कई बातों का विशेष ध्यान रखें। भीड़ भाड़ वाली जगह पर जाने से बचें। यदि बाहर जाना है तो मास्क पहनकर और सैनिटाइजर लेकर ही बाजार जाएं, क्योंकि भीड़ भाड़ वाले इलाके में फिजिकल डिस्टेंस मेंटेन करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ज्ञानपुर रोड रेलवे स्टेशन के प्लेटफार्म पर शहजाद नामक युवक घायल अवस्था में पड़ा था। मंगलवार की भोर में वह लिच्छवी से गोपीगंज पहुंचा था। शहजाद नोएडा में रहकर नौकरी करता था। युवक गोपीगंज के बर्जी कला निवासी असगर का पुत्र बताया गया है। युवक कैसे घायल हुआ यह भी एक रहस्य बना हुआ है। निगरानी पर निकले जीआरपी के जवानों ने ओवरब्रिज के समीप घायल पड़ा देखा तो उसके जेब से मोबाइल निकालकर परिजनों को सूचना दी। परिजन स्टेशन पहुंचे तो माजरा देख दंग रह गए। पुलिस व परिजन काफी देर तक एम्बुलेंस बुलाने के फोन करते रहे। इस बीच कई बार गोपीगंज सीएचसी अधीक्षक को भी परिजनों ने फोन किया, लेकिन कोई जवाब नहीं मिला। किसी तरह पुलिस के सहयोग से युवक को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र गोपीगंज ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। बताया जाता है कि अगर समय रहते शहजाद का इलाज हो जाता तो शायद उसकी जान बच जाती, लेकिन एम्बुलेंस सहित स्वास्थ्य विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। विद्युत चोरी पकड़ने व बकाया वसूली के लिए मंगलवार की सुबह खुद अधिशासी अभियंता विद्युत रामकुमार सड़क पर उतर गए। उनके साथ ज्योति प्रकाश व मनोज राय तथा विजिलेंस टीम भी मौजूद रही। मंगलवार की सुबह अधिशासी अभियंता रामकुमार भदोही शहर के जमुद में धमक पड़े। सुबह सुबह औचक निरीक्षण करने पहुंचे विद्युत विभाग की वजह से हड़कंप मच गया। अधिशासी अभियंता के औचक निरीक्षण की सूचना मिलते ही तमाम विद्युत कर्मी मौके पर पहुंच गए। आपको बता दें कि अवैध कनेक्शन व बकाया वसूली के लेकर अधिशासी अभियंता पिछले कुछ दिनों से काफी सख्त नजर आ रहे हैं और ताबड़तोड़ अभियान चलाकर विभागीय अधिकारियों द्वारा कार्रवाई की जा रही है। औचक निरीक्षण अभियान का असर यह रहा कि मंगलवार को विद्युत विभाग कार्यालय भदोही पर बकाया जमा करने वालों के साथ ही साथ नए कनेक्शन लेने वालों की भीड़ देखी गई।
अखिल भारतीय प्रधान संगठन के बैनर तले बड़ी संख्या में पहुंचे प्रधान चार सूत्री मांग पत्र मुख्यमंत्री के नाम जिला अधिकारी भदोही को सौंपा है। जिला मुख्यालय पहुंचे प्रधान संगठन से जुड़े लोगों ने एक हजार मास्क एडीएम को दिया है ताकि जरूरतमंदों के बीच यह मास्क वितरण हो सके। इसी तरह संगठन ने मांग की है कि संक्रमण के कारण पंचायत चुनाव को आगे बढ़ाया जा रहा है, बचे हुए कार्यकाल की जिम्मेदारी प्रधानों को ही दी जाए। साथ ही पंचायत चुनाव नजदीक देख लोग झूठी शिकायत भी कर रहे हैं। जांच में अगर शिकायत झूठी मिले तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। इसी तरह की मांगों को लेकर प्रधान संगठन के लोग डीएम कार्यालय पहुंचे थे। इस दौरान रामसेवक यादव, श्रीराम दुबे, संजय व जगदम्बा मौजूद रहे। वितरण के लिए राशन भारतीय खाद्य निगम यानी एफसीआई व विपणन केंद्र गोदामों से अनाज कोटेदारों तक पहुंचता था, लेकिन वन स्टेप डिलीवरी सिस्टम लागू होने के बाद अब अनाज सीधे कोटेदारों के दुकान तक पहुंचेगा। अब इस नई व्यवस्था से विपणन केंद्र के पल्लेदारों के सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है। केंद्रों पर रहने वाले पल्लेदार अब भुखमरी के कागार पर पहुंचते जा रहे हैं। सुरियावा राशन विपणन केंद्र के पल्लेदार मनोज राम, किशोर कुणाल, सुधीर, राजाराम, हरे राम आदि पल्लेदारों ने बताया कि वह पिछले 30 वर्षों से सुरियावा खाद्य विपणन केंद्र पर पल्लेदारी करते हैं, लेकिन इस नई व्यवस्था के लागू हो जाने से उनके सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है। पल्लेदारों का कहना है कि सभी पल्लेदार रजिस्टर्ड पल्लेदार हैं। पल्लेदारों ने सरकार से मांग की है कि उन्हें भी रोजी रोटी के लिए दूसरे कामों से जोड़ा जाए। जिले के दो अलग अलग स्थानों पर अलग अलग हादसों में दो लोगों की मौत हो गई है। मृतक के गांव में मातम जैसा माहौल रहा। आपको बता दें कि औराई इलाके के घुसिया नटवा पेट्रोल पंप के पास अज्ञात वाहन की चपेट में आने से नेवादा निवासी राजेश गौतम नामक कालीन बुनकर की मौत हो गई। वह उगापुर स्थित एक कालीन कंपनी में काम करता था। घटना की जानकारी मिलते ही परिजनों में कोहराम मच गया। इसी तरह ऊंच थाना इलाके के भानपुर गांव में क्रिकेट खेलते समय गेंद से चोट लग जाने के कारण प्रदुम बिंद नामक सत्रह वर्षीय किशोर की मौत हो गई है। प्रदुम परिवार का इकलौता चिराग था। दोनों घटनाओं से इनके गांव में मातम पसर गया। औराई इलाके के घरौदा जगदरी गांव में अवैध आरा मशीन चलाए जाने की शिकायत को लेकर एक व्यक्ति जिला मुख्यालय पहुंचा था और डीएम को एक पत्र सौंपते हुए कार्रवाई की मांग की है। गांव निवासी संतोष कुमार सरोज ने दिए गए शिकायती पत्र में आरोप लगाया है कि जगदरी गांव में अवैध तरीके से आरा मशीन चलाई जा रही है।
और इस मशीन का संचालक अवैध पेड़ों की कटान में भी शामिल है। आरा मशीन संचालक द्वारा लकड़ी माफिया का भी शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया है। कहा कि अवैध रूप से चलाए जा रहे मशीन पर अवैध पेड़ों का कटान किया जा रहा है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसे जागरूकता को लेकर मंगलवार को औराई विकासखंड के त्रिलोकपुर प्राथमिक विद्यालय परिसर में जिला प्रोबेशन अधिकारी के नेतृत्व में एक जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसमें महिला कल्याण विभाग एवं अमन हरल डेवलपमेंट सोसाइटी के लोग भी मौजूद रहे। कार्यक्रम में भदोही जिला प्रोबेशन अधिकारी महेंद्र कुमार ने कहा कि एक पढ़ी लिखी बेटी एक नहीं दो दो घरों का भविष्य संवारती है, इसलिए बेटियों को अवश्य पढ़ाएं। साथ ही एक हस्ताक्षर अभियान भी चलाया गया। साथ ही बेटियों की रक्षा के लिए शपथ भी दिलाई गई। कार्यक्रम में चाइल्ड लाइन 1098 के राजेश यादव व विनय पाठक मौजूद रहे। अभोली विकासखंड के ग्राम सभा श्रीपुर की निलंबित कोटे की दुकान को लेकर कार्ड धारकों ने जिला अधिकारी को पत्र सौंपते हुए गांव में नए कोटे की दुकान के चयन कराए जाने की मांग की है। ग्रामीणों का आरोप है कि निलंबित कोटेदार ने कार्ड धारकों के साथ काफी मनमानी की थी। कोटेदार द्वारा कभी भी कार्ड धारकों को राशन नहीं दिया जाता था, निर्धारित रेट से अधिक पैसा लिया जाता था। निलंबित कोटेदार द्वारा कभी भी चने का वितरण नहीं किया गया। ग्रामीणों ने कहा कि निलंबित कोटे की दुकानदार के खिलाफ सभी लोग अपना अपना बयान पूर्ति विभाग में दर्ज करा चुके हैं। ग्रामीणों ने कहा कि दुकान के चयन के लिए ग्राम सभा में खुली बैठक करवाकर नए कोटे की दुकान का चयन किया जाए। न्यायालय के आदेश के बाद ज्ञानपुर के बाहुबली विधायक विजय मिश्रा की पत्नी एमएलसी रामलली मिश्रा की हाजिरी मंगलवार को पूरी हो गई। आपको बता दें कि विधायक विजय मिश्रा व उनके बेटे सहित पत्नी पर उनके ही रिश्तेदार ने मकान व फर्म हड़पने का आरोप लगाया था। मुकदमा दर्ज होने के बाद विधायक विजय मिश्रा जहां जेल में हैं, वहीं विधायक के बेटे विष्णु मिश्रा अभी फरार हैं। इस दौरान रामलली मिश्रा को कोर्ट से जमानत मिल गई थी और सात दिनों तक गोपीगंज कोतवाली में हाजिर होने का आदेश सुनाया था। यह हाजिरी मंगलवार को पूरी हो गई। सात दिनों तक चले कार्रवाई के बाद पुलिस के हाथ खाली रह गए।
सुरियावा थाना इलाके के मतेथू के प्रताप सिंह पट्टी में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों में मारपीट हुई है। बताया जाता है कि जमीनी विवाद को लेकर मंगलवार को शिवशंकर यादव व जुगनू कन्नौजिया के परिवार वालों के बीच मारपीट हुई है। सुरियावा पुलिस ने इस मामले में छह लोगों पर गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है। मारपीट में तीन महिलाएं घायल हुई हैं। घायलों में आरती देवी, शांति देवी, अनीता देवी को चोटें आई हैं। इस मामले में जुगनू कन्नौजिया की तहरीर पर पुलिस ने छह लोगों के खिलाफ विभिन्न धाराओं में मुकदमा दर्ज किया है। मारपीट से गांव में अफरा तफरी के हालात रहे। भदोही जिले के अलग अलग थाना कोतवाली में नवरात्र, भरत मिलाप, दुर्गा पूजा व विजयदशमी को लेकर शांति समिति की बैठक आयोजित की गई, जिसमें ज्ञानपुर डीएसपी भूषण वर्मा मौजूद रहे। दुर्गा पूजा, रामलीला, भरत मिलाप समिति के लोगों के साथ हुई बैठक में डीएसपी ज्ञानपुर ने कहा कि संक्रमण को लेकर जारी गाइडलाइन का सभी पालन करें। इस दौरान समिति के लोगों ने फैसला लिया कि इस बार ऐतिहासिक भरत मिलाप व विजयदशमी स्थगित रहेगी। रामलीला समिति केवल मुकुट पूजा करेगी। समिति के लोगों ने पुलिस को गाइडलाइन का पालन पूरी तरह करने का भरोसा दिलाया है। बैठक में कोतवाल कृष्णानंद राय, चौकी इंचार्ज दयाशंकर ओझा सहित तमाम लोग मौजूद रहे। इसी तरह ज्ञानपुर कोतवाली में भी तमाम पर्वों को लेकर शांति समिति की बैठक बुलाई गई थी। इसी तरह दुर्गागंज थाने पर भी सीओ प्रियांक जैन के नेतृत्व में पीस कमेटी की बैठक संपन्न हुई, जिसमें क्षेत्र के तमाम लोग मौजूद रहे। पिछले कुछ दिनों से भदोही में संक्रमण की रफ्तार धीमी पड़ रही है। मंगलवार को 12 लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जिसमें भदोही के जायसवाल कॉलोनी के 45 वर्षीय महिला, भवानीपुर की 30 वर्षीय महिला, जमनीपुर की 22 वर्षीय युवती, 19 वर्षीय युवती, अभोली का 26 वर्षीय युवक, भदोही की अट्ठावन वर्षीय महिला, जलालपुर की 25 वर्षीय महिला, सुरियावा के लालीपुर की 38 वर्षीय महिला, गुआली का 20 वर्षीय युवक, पटखौली इटवा का 38 वर्षीय व्यक्ति, कंसरायपुर का 35 वर्षीय व्यक्ति, गोपीगंज का इक्यावन वर्षीय व्यक्ति शामिल है। अब जिले में मरीजों की संख्या सत्रह सौ अड़सठ पहुंच गई है। हम अपने दर्शक परिवार से निवेदन, अपील व गुजारिश करते हैं कि अगर खबर अच्छी लगे तो व्हाट्सएप, फेसबुक सहित अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के जरिए SATYAM NEWS WEB TV की खबरों को अवश्य शेयर करें। साथ ही लाइक, कमेंट कर सत्यम न्यूज़ टीम का हौसला जरूर बढ़ाएं। इसके लिए हम आपके आभारी रहेंगे। अपने आसपास की खबरों को हमें अवश्य बताएं। हम चैनल पर लगातार अपना नंबर फ्लैश कर रहे हैं। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी मुलाकात। आदाब, नमस्कार।